हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई यूटीब चैनल आज से मैं एक और चीज स्टार्ट करने वाला हूँ ओटोकाइड में काफ़ सारे स्टूडेंट की मेरे पास मेसेज आये हैं या फिर कमेंट में उन्हें पूछा है हम उसे कि सर ऑटोकाइड से रिलेट जो इंट्रिव हो सकता है और वह आपका नॉर्मल कॉस्टिंस भी हो सकता है जो ओटोकेड से रिलेटीड है अगर इनको आप कर लोगे तो आप किसी इंट्रिव को करेक्ट कर जाएंगे और बहुत सारी चीज है जो आपको आपको उस चीज को पता चलेगा तो आज की मेरा फर्स्ट डे है फर्स्ट 10 कॉस्टिं मैं आपके सामने लेके आया हूं तो आटोकेड एमसी क्यूज है पार्ट वन आप यहां से देख सेके को कॉस्टिंस रहेंगे 10 जो मुल्टिपल चोइस कॉस्टिंस है और इंट्रिव्यू से रिलेटीड वोश्टिंस है लिए तो चले स्टार्ट करते सबसे पहला जो कॉस्टिंस है वह है ओटोकेड वास डैबलग पाई ओटोकेड किसके द्वारा बनाया गया तो यहां पर ऑप्चन है माइक्रोसोफ्ट को उसके बाद है एपल यह फिर ओटोडेस्ट यह नन ओफ दा अबवड तो इसका राइट अंसर है वह है ओटोडेस्क ओटोडेस कंपनी त्वारा बनाया गया था आपका जो उर्टोकेड था ओटोडेक्स कंपनी है जिन्होंने ओटोकेड सफ्टर को बनाया था उसके बाद है जो ओटोकेड वास फॉस्ट रिलीज हुआ तो उसका जो राइट अंसर यहां पर रहेगा वह इसबंबर 1982 में रिलीज हुआ था AutoCAD, December 1982 में आपका AutoCAD यहां पर रिलीज हुआ था जो आप यहां पर नौट कर सकते हैं, what is CAD, CAD क्या है, it is a system software, या फिर it is an application software, या फिर it is a hardware, और it is neither hardware और not software, तो इसका right answer है, जो AutoCAD आपका launch हुआ था, वो as a application launch हुआ था, तो इसका आपका जो answer है, वो है, it is an application software, इसका answer हैगा, it is an application software, उसके बाद है, how many workspace are available in AutoCAD, AutoCAD में कितने workspace available हैं, तो इसके लिए मैं AutoCAD पर चलता हूँ, तो आप यहां पर देखेंगे, उपर आपा workspace है, अगर ना दिखाईते तो drop-down पर जाएं, और यहां पर workspace को आप on कर लें, तो अब आप इस पर click करोगे, तो यहां पर देख सकते हैं, drafting and annotation, 3D basic and 3D modeling, तीन type के आपके main workspace रहते हैं, drafting and annotation रहता है for 2D, यह जितने भी tools आपको नज़र आ रहे हैं, 3D basics पर click करोगे, तो यहां पर 3D के कुछ basics tool आ जाएंगे, जो आप interior architecture में use करते हैं, और अगर आप 3D modeling पर click करोगे, तो यहां पर सारे tools आपके 3D basic के साथ सब advanced tool आ जाएंगे, जो हम mechanical में basically use करते हैं, तो इसका right answer रहेगा कि हमारे पास 3 रहते हैं, अगर मैं आप वहां पर जाता हूं, 3D basic, 3D modeling, drafting, annotation, यह तीनों ही रहते हैं, तो इसका right answer क्या रहेगा, all of the above कि तीनों ही आपके workspace में available रहते हैं, उसके बाद बात करते हैं next question पे, next question है which is the latest version of AutoCAD software, अब यह question का answer timely आपका change होता रहेगा, मालो आप यह video एक साल बाद देख रहे हैं, अभी 22 चल रहे है और 22 में ही अब यह लगा लो कि में चल रहे है, 23 आपका launch हो चुका है, यह रहे, तो जैसी आपका एक year start होता, उससे पहले ही साल में next year का आपका software version launch हो जाता है, तो आज की अगर बात करो, तो latest जो है, वो है मेरा 2023, जिसका right answer है, AutoCAD 2023, तो आप 23 इंस्टोल कर सकते हैं, उसके बाद है, which of the following is the extension for AutoCAD drawing file, जी AutoCAD की drawing file को जब आप save करते हो, वो किस extension में save होती है, extension क्या होती है, बता देता हूँ, जैसी आप AutoCAD पर जाओगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, उपर जो title बार है, वहाँ पर drawing 1 के बाद लिखा हो है, dot dwg, dot dwg AutoCAD की extension होती है, for example, जैसे आप mp3 save करते हो, जहाँ पर भी dot mp3 लिखा हुआ मिले तो आपको लगेगा कि यह audio song है, mp4 आये तो videos होंगे, यह extension होती है, तो जहाँ पर भी आपकी file के पीछे dot dwg लिखा हुआ है, वो आपकी AutoCAD की basically file है, तो इसका right answer जो रहेगा यहाँ पर, वो रहेगा dot dwg, जो extension AutoCAD की वो है dot dwg, यहाँ पर भी आप देख सकते हो, यह आपकी AutoCAD की extension है, उसके बते how many units are available in AutoCAD, AutoCAD में कितनी unit available रहती है, अगर मैं AutoCAD में जाओं और you and enter करूं, तो आप यहाँ पर देखोगे types में, 5 type के आपकी units है, architectural, decimal, engineering, fractional and scientific, नॉर्मल या आर्किटेक्टेक्टर में हम या इंटिरियर में हम, fractional and scientific यूज नहीं करते हैं, हम basically 3 यूज करते हैं, architectural and decimal is for fit inches, जो आपकी imperial unit होती है, and decimal is for metric unit, जैसे मिलीमेटर हुई, सेंटिमेटर, मेटर, किलोमेटर, उसके लिए हम decimal use करते हैं, तो टोटल जो यहाँ पर unit ह है, वो 5 unit है, तो जो इसका right answer आपका रहेगा, वो रहेगा 5, तो total unit यहाँ पर 5 होती है, जो आप यहाँ पर भी देख पारे हो, यहाँ इमेज मैं यहाँ भी लगाई है, तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं, तो 5 unit है, उसके बाद है, which key is used to obtain properties palette in AutoCAD, अगर मैं AutoCAD में जाता हूं, तो आप देखोगे, property palette open हो गया, तो इसका right answer रहेगा, आपका control plus 1, बट अगर आप control 2 press करते हो, तो इससे आपका design center open हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं, control 3 अगर आप press करोगे, तो आप यहाँ पर देखोगे, आपका tool palette, यह open हो जाएगा, और control 4 अगर आप प्रेस करोगे, तो यहाँ पर sheet set manager आपको open हो जाएगा, तो इसके लिए हमारा right answer जो रहेगा, control plus 1 press करके हम इस चीज को open कर सकते हैं, तो यह था आपका 9th question, तो next question है, which of the following is not the keyboard shortcut of AutoCAD, कौन सा keyboard का shortcut नहीं है, first है alt-p, alt-p अगर आप press करते हो, तो वो navigation open कर देता है, कि आप shortcut से आप किसी भी command पर जा सकते हो, one पर click करोगे तो open and new पर आप जा सकते हो, यह एक shortcut हो जाती है, second अगर मैं बात करूँ, alt-plus-f4, alt-plus-f4 file को close करने के काम आता है, यह भी एक shortcut है, third है control-plus-b, अगर आप control-plus-b करते हो, तो आपका snap को आप on-off कर सकते हो, यह भी आपका keyboard को एक shortcut है but next आपका control-plus-5, अगर आप control-plus-5 प्रेस करते हो, तो कुछ भी यहाँ पर नहीं होता है, तो यह आपका keyboard shortcut नहीं है, in AutoCAD, तो यह आप यहाँ से, इसका right answer जो रहेगा, वो रहेगा control-plus-5, जो आपका keyboard कोई भी shortcut नहीं है, तो यह थे आज के 10 question, आसा करता हूँ, आपको अच सकते हैं, अगर आपको लगे कि हाँ, यह वाली चीज़े आप चाहते हो, तो आप comment section में बता सकते हो, वीडियो को like कर सकते हो, share कर सकते हो, और मेरे को किस-किस topic पर आपको questions चाहिए, वह अगर आप चाहते हो, तो मैं उस पर वीडियो बनाने के लिए लिए तो please comment section में आपन विडियो अच्छे लेगे, यह वीडियो अच्छे लेगे quindi like, share and subscribe. ब्रूल इतैनल के सोग्स.